वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Of custody for civil services में UPPSC previous year question papers जो हमारे डिस्कशन चल रहे थे मेंस के, उसमें ये फोर्थ लेक्चर है। आज से हम जीएस पेपर टू शुरू करेंगे 2022 का अपना, और ये सीरीज़ बाइलिंगुअल आपको पता होगा। इसके पहले भी तीन वीडियो लेक्चर्स आ चुके हैं, जिसको देखिए आप और आगे की रूपरेखा तय कीजिए। आगे चलते हैं। ये हमारे कुछ पेड कोर्सेज हैं UPSC, BPSC, UPSSC, UPPSC, EPFO के लिए। Prelims, mains, optional, answer writing, evaluation test series भी हमारी चलती है। साथ ही साथ जो हमारी ये सीरीज़ चल रही है previous year question paper की, यूट्यूब पे हमारे सारी सीरीज़ फ्री हैं, हर एक प्रिपरेशन की हमारी सीरीज़ फ्री हैं। तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। ठीक, दिए गए नंबर्स पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं जो इसमें मेंशनड है। फंडामेंटल्स के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया था जब हम जीएस पेपर वन डिस्कस कर रहे थे। हाँ, जीएस पेपर टू और वन में कुछ डिफरेंस है कि जीएस पेपर वन का जो मोस्ट ऑफ द पार्ट है वो स्टैटिक पोर्शन है और जीएस पेपर टू थ्री में मोस्ट ऑफ द पार्ट जो है वो डायनेमिक होता है। तो जब पेपर डायनेमिक होता है तो उसको उस तरीके से अप्रोच भी करना पड़ता है। उसमें ज़्यादातर करंट एग्जाम्पल्स, नई नई केस स्टडीज़, नए नए केस लॉज, ये सब चीज़ें आप जब मेंशन करेंगे तो आप यहाँ अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं विद इफेक्टिव डायग्राम्स। तो ये सब चीज़ें जब आप अपने आंसर में इनकलकेट करेंगे तो इससे अच्छे इंप्रेशन पड़ेगा। और जीएस पेपर टू थ्री में बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि उसमें जो चीज़ें चल रही हैं तो उन सब चीज़ों से रिलेटेड चीज़ें पूछी जाती हैं। चलिए आगे देखेंगे क्वेश्चन और आपको उससे आइडिया लगेगा, मैं आपको कैसे अप्रोच करना है वही बताता रहूँगा। ये सब हो चुका था पिछले वीडियो में, तो शुरू करते हैं यहाँ से। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, describe the salient features of UMANG scheme related to e governance. आठ मार्क का क्वेश्चन है, 125 वर्ड में आपको एड्रेस करना है। ई गवर्नेंस से संबंधित उमंग योजना की मुख्य विशेषताएं बताइए। 125 शब्द में आठ अंक। अब यहाँ क्या है, डिस्क्राइब करना है, पता ही है पिछली बार की तरह आपको सैलिएंट वर्ड क्या है, मतलब जो उसका कीवर्ड है, क्वेश्चन का कीवर्ड है वो है डिस्क्राइब। ठीक, किसके बारे में, उमंग स्कीम के बारे में, रिलेटेड टू ई गवर्नेंस। ठीक, अब आपको डायरेक्ट अप्रोच करना है कि क्या हमें इसमें मेंशन करना था। इंट्रोडक्शन में आप उमंग स्कीम के बारे में बताइए, फिर उसके बॉडी में पार्ट में से सेलेक्ट फीचर्स के बारे में बताइए और कंक्लूजन एक पॉजिटिव इससे निकालिए। ठीक, चलते हैं आगे। तो देखिए इसमें बताया है कि the Umang mobile app is an all in one unified secure multi channel multilingual and multi service mobile app for government of India. It is a digital India initiative. क्या बताया है कि उमंग मोबाइल ऐप जो है भारत सरकार के लिए एक ऑनलाइन एकीकृत सुरक्षित मल्टी चैनल बहुभाषी और बहुसेवा मोबाइल ऐप है या एक डिजिटल इंडिया पहल है।
तो हमने मतलब हम इंट्रोडक्शन इसमें दे दिया हमने, और आपको क्योंकि ये करंट से रिलेटेड क्वेश्चन है तो आप, आप पढ़े ही रहेंगे जब भी आप जो करंट में स्कीम्स चलेंगी तो आपको इससे ये पता चलता है कि करंट स्कीम से भी क्वेश्चन आते हैं। तो हमें इन सब चीज़ों के प्रिपेयर रहना पड़ेगा कि करंट की स्कीम्स जो आती हैं उनसे भी क्वेश्चन आ, आ सकता है। तो हम हर एक स्कीम के बारे में एक ब्रीफ राइटअप अपने पास रखें या फिर कहीं मार्क करके रखें कि अगर ये आ सकता है तो ये हम लिखेंगे। मान लीजिए इसके जगह पीएम गति शक्ति योजना पूछ ले, या फिर आपसे पूछ ले कि कोई भी आपसे पूछ ले कि प्रधानमंत्री जन औषधि योजना बताइए, प्रधानमंत्री इसके सैलेंट फीचर्स क्या क्या हैं, तो इन सब का आपके पास एक ब्रीफ राइटअप रहना चाहिए ताकि आपको वहाँ सोचना ना पड़े कि यहाँ पे क्या लिखना है। ठीक, फिर आगे चलते हैं। It gives users access to high effective services offered by numerous organisations in centre and states. It currently offers around 2000 services. जो उप-, उपभोग ये उपयोगकर्ताओं को, को केंद्र और राज्यों में कई संगठनों द्वारा प्रदान की जाने वाली अत्यधिक प्रभावी सेवाओं में से सेवाओं उनके तक पहुंचाता है। ठीक, यह वर्तमान में लगभग 2000 सेवाएं प्रदान करता है। Umang wants to hasten the adoption of mobile governance in India. Umang Bharat में मोबाइल गवर्नेंस को अपनाने में तेज लाता, तेजी लाना चाहता है। ठीक, ये तो इंट्रोडक्शन हो गया। अब इसके साइलेंट फीचर्स भी आगे मेंशन रहेंगे। रिसेंटली उमंग, उमंग का फुल फॉर्म भी आप मेंशन कर दीजिएगा। Unified mobile application for new age governance app received map services from the ministry of electronics and information technology. हाल ही में Umang unified mobile application for new, new age governance app को इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय से मैप सेवाएँ मिली हैं। The most accurate and interactive street and village level maps in India will allow citizens to locate government amenities closest to them such as mandis and blood banks. Bharat के सबसे सटीक और संवादात्मक सड़क और गाँव स्तर के नक्शे नागरिकों को मंडियों और ब्लड जैसी सरकारी सुविधाओं का पता लगाने की अनुमति देंगे। कहाँ पे लोकेटेड है, कितनी एक्यूरेसी है, कितनी डिस्टेंस पर लोकेटेड है, ये सब इस ऐप से आपको पता चल पाएगा। इसकी की फीचर्स क्या हैं, प्रमुख विशेषताएँ। By making it simple for citizens to access a wide range of Indian government services, including healthcare, finance, education, housing, energy, agriculture, transportation, and even utility, employment and skills, Umang enables citizens to live more comfortably. नागरिकों के लिए स्वास्थ्य सेवा, वित्त, शिक्षा, आवास, ऊर्जा, कृषि, परिवहन और यहाँ तक कि उपयोग, उपयोगिता, रोजगार और कौशल सहित भारत सरकार की सेवाओं की एक विस्तृत श्रृंखला तक पहुँचने, पहुँच को आसान बनाकर उमंग नागरिकों को अधिक आराम देने में सक्षम बनाता है। ठीक, ये इसकी पहली विशेषता है। फिर आगे देखिए, Employees Provident Fund Organisation departments in involve in direct benefit transfer scheme, Employee State Insurance Corporation, Ministries of Health, Education, Agriculture, Animal Husbandry and Staff Selection Commission are organization's main partner. ये इनकी इस, इस ऑर्गेनाइजेशन के मेन पार्टनर है। The National E Government Division, Ministry of I Electronics and IT created UMANG. इस, इस विभाग ने उमंग ऐप को बनाया है। ठीक, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण योजनाओं में शामिल विभाग, कर्मचारी राज्य बीमा निगम, स्वास्थ्य मंत्रालय, शिक्षा, कृषि, पशुपालन और कर्मचारी चयन आयोग संगठन में मुख्य भागीदार हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालयों के राष्ट्रीय ई गवर्नमेंट डिवीजन में उमंग का निर्माण किया है। ठीक, seven services that are hosted in IMD website that have been integrated with the UMANG application. These consist of सात कुछ एप्लीकेशन हैं जो कि इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने उमंग ऐप से होस्ट की है। कौन कौन सी? Current weather conditions, city forecast, nowcast, 3 hourly localized weather alerts are provided by Nowcast, information on rainfall, forecast for tourism, warnings. The alert levels are color coded in red, orange, yellow, with red as the most severe category, cyclone. सात चीज़ें होगी इसमें। क्या क्या है? वर्तमान मौसम की स्थिति, शहर का पूर्वानुमान, नाउकास्ट एक वेब है जिसमें 3 घंटे में स्थानीय मौसम अलर्ट द्वारा प्रदान किया जाता है, वर्षा की जानकारी, पर्यटन के लिए पूर्वानुमान, चेतावनियाँ, अलर्ट का स्तर लाल, नारंगी और पीले रंग में कोविड होता है, अ, कोडित होता है सॉरी, जिसमें ला, लाल सबसे गंभीर श्रेणी है और चक्रवाती, ये सब चीज़ें उमंग ऐप से पता चलती। फिर क्या है, the Umang app has been available for 3 years and now is it is an international edition. इसका एक अंतर्राष्ट्रीय एडिशन भी है, संस्करण भी है। ठीक, the international version of Umang is available for few nations including US, UK, Canada, Australia, UAE, Netherland, Singapore, Australia and New Zealand. It will make it easier for Indian NRIs, international students and tourists for India to use government services whenever they need them. UMANG का अंतर्राष्ट्रीय संस्करण कुछ देशों के लिए उपलब्ध है जिसमें यूएस, यूके, कनाडा, अंतर ऑस्ट्रेलिया, यूएई, नीदरलैंड, सिंगापुर, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड शामिल हैं। यह भारतीय अनिवासी भारतीयों, अंतर्राष्ट्रीय छात्रों और भारतों के भारत के पर्यटकों के लिए सरकारी सेवाओं का उपयोग करना आसान बना देगा जबकि उन्हें उसकी आवश्यकता होगी। तो ये बेसिकली आपका उमंग ऐप के बारे में सब चीज़ें इसने बताई है। तो देखा हमने, अब जिस तरीके से जैसे ये वर्ड के फॉर्म में लिखा हुआ है, तो अगर मैं आपको एक ब्रीफ अगर आपको बताना चाहूँ कि आप जैसे कि अगर फीचर्स मतलब जनरलाइज वे में लीजिएगा कि अगर फीचर्स अगर पूछा हुआ है, जैसे मान लीजिए चलिए, तो मान लीजिए कि अगर आपसे फीचर्स पूछा हुआ है तो आप बेसिकली इसको इस हिसाब से देख सकते हैं कि आ, आप कुछ डायग्राम बना दीजिए हल्का फुल्का। जैसे नॉर्मल से अगर आप डायग्राम बनाते हैं, जी ऐसे हो गया अपना, मान लीजिए जी, ठीक, इसमें आपने फीचर्स ऐसे लिख दिया, ठीक, मान लीजिए एफ से फीचर्स और फिर आपने ऐसे एस ऐसे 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 करके फीचर्स इसके डिनोट कर दिए, ठीक। तो एक तरीके से इसका रिप्रेजेंटेशन बेटर हो जाएगा। बस आंसर देखिए, जितना आप इनोवेटिव कर सकते हैं उतना इनोवेटिव आपको करना है, मार्क्स वहीं पे गेन होते हैं। इसका और कोई, इसका एक सीधा सा कॉन्सेप्ट यही है, कितना इनोवेटिव आप कर दें आंसर को उतना इनोवेटिव आपका आंसर दिखेगा, उतना ही बेटर आपके लिए रहेगा। ठीक, आगे चलता है। सॉरी, अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बता रहा है। Important initiatives undertaken by undertaken under the e governance in India. Bharat में ई गवर्नेंस के तहत की गई महत्वपूर्ण पहल। Some of the important initiatives undertaken under the e-governance in India are follows. Government to government to citizen initiatives, सरकार से नागरिक। इसमें क्या है, कंप्यूटराइजेशन ऑफ लैंड रिकॉर्ड, जैसे हमारे ज़मीन के दस्तावेज होते हैं उनका कंप्यूटराइजेशन कर देना ताकि वो कंप्यूटर में सेव हो जाएं, तो फाइल में ना रहे, फाइल में नहीं रहेंगे तो खोने की समस्याएं नहीं होंगी। Digital India is targeted to empower national nation digitally, secure and reliable digital infrastructure, the provision of government services online and achieving universal digital literacy make up its core elements. Digital India का लक्ष्य देश को डिजिटल रूप से सशक्त सशक्त बनाना है, सुरक्षित और विश्वसनीय डिजिटल अवसंरचना, ऑनलाइन सरकारी सेवाएं का प्रावधान और सार्वभौमिक डिजिटल साक्षरता प्राप्त करना इसके मूल तत्व हैं। ज्ञानदूत ऑफ एमपी, एमपी में एक ऐप है Gyandoot, related to information sharing between rural population and district administration, ग्रामीण आबादी और जिला प्रशासन के बीच सूचना साझा करने के लिए संबंधित है ये। Bhoomi project of Karnataka related to online delivery of land records, Karnataka में भूमि परियोजना भूमि अभिलेखों के ऑनलाइन वितरण से संबंधित है। और कौन कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, लोकवाणी प्रोजेक्ट है उत्तर प्रदेश सरकार का, इसे आप मेंशन कर देंगे तो बेटर अच्छा आपको मार्क्स मिलेंगे। जब भी आपसे ई गवर्नेंस का क्वेश्चन पूछे, ई गवर्नेंस हमारे सिलेबस में भी है, जब भी आपसे ई गवर्नेंस का क्वेश्चन पूछे तो इन सब एग्जाम्पल्स को आप कोट करेंगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। ठीक, उत्तर प्रदेश के लोकवाणी परियोजना शिकायतों के लिए एक खिड़की समाधान के रूप में कार्य किया जाता है। ई मित्र इन राजस्थान, राजस्थान सरकार और उसकी पहल पहलों को जनता से जोड़ने का कार्य। My government portal, my G O V dot in जो है, डिजी लॉकर, इसमें आप अपने जितने भी लाइसेंस वाइसेंस हैं वगैरह सेव कर सकते हैं। P M Vaani and enabler for digital India, digital India के लिए एक प्रवर्तक। फिर गवर्नमेंट टू बिजनेस, अब बिजनेस और गवर्नमेंट ने कैसे कनेक्टिविटी स्टैब्लिश किया था, एम सी ए ट्वेंटी वन, ये Related to provision of all registry by ministry of corporate affairs, मंत्रालय द्वारा कॉर्पोरेट मामलों से संबंधित सभी रजिस्ट्रियों का प्रावधान। E procurement projects in Gujarat and Andhra Pradesh related to making business rapid, Gujarat और आंध्र प्रदेश में ई प्रोक्योरमेंट प्रोजेक्ट कारोबार को में तेजी लाने बनाने से संबंधित है, ठीक। तो ये सारे आपके इनिशिएटिव्स हैं। और कौन कौन से हैं? ई नैम हो गया, ये ने-, जो ई नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट जो है वो आपका कि एक जगह से आप हर जगह अपने जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है वहाँ बेच सकते हैं, ठीक, एक जगह सिंगल जगह से, ठीक। Online trading in agro commodities, कृषि उत्पादनों में ऑनलाइन ट्रेडिंग है। तो फिर परिवेश पोर्टल है for single window clearance of environment forest and wild life. अब मान लीजिए कोई जगह बनानी है, कुछ कोई प्लॉट बनाना है, कोई कंस्ट्रक्शन कंपनी है जो एक सोसाइटी बनाना चाह रही है, बिल्डिंग बनाना चाह रही है, तो वो इन्वायरमेंट क्लियरेंस परिवेश पोर्टल से ले सकती है। एमएसएमई समाधान, एमएसएमई रजिस्टर करवानी है आपको for filing online application for supplier MSME unit against buyer, आपूर्तिकर्ता एमएसएमई इकाई द्वारा खरीदार के खिलाफ ऑनलाइन आवेदन दाखिल करने के लिए है। फिर गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट में क्या है, खजाने इन कर्नाटका, कर्नाटक में कंप्यूटराइजेशन ऑफ एंटायर ट्रेजरी में जो ट्रेजरी है, ट्रेजरी जो होती है किसी जिले की जहाँ से पेंशन वेंशन और सैलरी वैलरी निकलती है वो। तो और गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस, जहाँ से आपका गवर्नमेंट जितने भी सामान प्रोक्योर करती है, मतलब गवर्नमेंट ऑफिस है तो उसको कोई सामान खरीदना, मान लीजिए कुर्सी मेज खरीदना है या फिर आपके डॉक्यूमेंट्स खरीदने हैं, स्टेशनरी खरीदनी, तो कहाँ से खरीदेगी, ई मार्केट प्लेस से। Darpan present data in real time on various indicators of specific scheme, विशेष योजनाओं के विभिन्न संकेतकों पर वास्तविक समय में डाटा प्रस्तुत करता है। आगे चलते हैं, सेकंड क्वेश्चन हमारा क्या है, What are the fundamental causes of poverty and hunger? What are the government schemes which have been implemented to eliminate poverty and hunger? 8 marks बताना है आप, आठ, आठ मार्क्स क्वेश्चन है, 125 वर्ड में बताना है कि गरीबी और भूख के मूल कारण क्या हैं। समझिए, एक हिस्सा ये हो गया, इनको दूर करने के लिए सरकारी नीतियों को क्या लागू की गई, ये सेकंड पार्ट है। तो इसी तरीके से होता है कि पहले पॉवर्टी और हंगर को बताइए, उसके बाद उनके मूल कारण बताइए, और ठीक, और गवर्नमेंट की क्या स्कीम रही है ये बताइए। तीन खंडों में पेपर, अम, आंसर को बांट दीजिए, ठीक। Start your answer with giving the present context of poverty and hunger by citing relevant example. अब आप डाटा बता सकते हैं कि according to World Health Organization report या फिर according to Indian Monetary Fund report, International Monetary Fund report या according to World Bank, India में इतने इतने प्रतिशत गरीबी और भुखमरी है और जिसके प्रमुख कारण ये है। फिर बताया आपने, उसके बाद फिर उसका गवर्नमेंट क्या क्या स्कीम लेकर आ रही है उसको बताया आपने। तो इस तरीके से आपका पूरा कंक्लूजन हो, फिर एक, एक एप्ट सी कंक्लूजन जो कि पॉजिटिव मेरे वे में रहे, ठीक। आगे चलते हैं। Poverty and hunger have been two menaces for, or to humankind. Poverty does not only encompass lack of income and resources, it instead also manifests itself as malnutrition and hidden hunger, limited access basic services such as health, education, discrimination in society and limited participation in decision making. बता रहे कि गरीबी और भुखमरी मानव जाति के लिए दो बड़े खतरे हैं।
गरीबी केवल आय और संसाधनों की कमी को सम्मिलित नहीं करती है, बल्कि कुपोषण, स्वास्थ्य और शिक्षा जैसी बुनियादी सेवाओं तक को सीमित कर देती है। समाज में भेदभाव और निर्णय लेने की असमर्थता के रूप में प्रकट होती है, निकल के आती है। ठीक, अब इसमें आपने क्या देखा, पॉवर्टी एंड हंगर के बारे में इंट्रोडक्शन बताया। तो इससे आप क्या समझते हैं, जब हमारे सिलेबस में टॉपिक मेंशनड है पॉवर्टी, तो पॉवर्टी के बारे में आप पहले से राइटअप अगर बना के रखेंगे, पॉवर्टी के बारे में एक इंट्रोडक्शन आपने पहले आपके माइंड में है कि जब पॉवर्टी आएगा तो मैं ये लिख दूँगा, तो यहाँ आपको फ़ायदा होगा, आपका समय बच जाएगा। ठीक, तो इस तरीके से इंट्रोडक्शन आगे चलते हैं। One of the major consequences of poverty is hunger. Poverty का एक सबसे जो मतलब इंपॉर्टेंट कॉन्सिक्वेंस है, परिणाम है, वो है क्या, हंगर, भुखमरी। The graveness of the issue could be understood by examining the Oxfam report. जब ग्लोबल हंगर इंडेक्स आता है आप वो भी कोट कर सकते हैं। ठीक, Oxfam report on hunger 2021 report states that in the year 2021 20 million more people have been pushed to extreme level of food insecurity, thus reaching a total of 155 million people in 55 different countries. Report में कहा गया है कि वर्ष 2021 में 20 मिलियन लोग खाद्य असुरक्षा से चरम स्तर पर रहे हैं। इस कारण इस प्रकार 55 विभिन्न देशों में कुल 155 मिलियन लोग इससे पीड़ित हैं। अब माल न्यूट्रिशन के बारे में, in India the menace of under nutrition is one of the highest in the world. The food security in India is not at par. Child malnutrition is highly prevalent in country. Bharat कुपोषण से पीड़ित दुनिया के शीर्ष देशों में से एक है। भारत में खाद्य सुरक्षा एक गंभीर समस्या है। दुर्भाग्यवश भारत बाल कुपोषण की समस्या का भी सामना कर रहा है। अब इसके रीजंस जो पूछा था क्या क्या है, करप्शन, सबसे पहला भ्रष्टाचार। Another angle that poverty encompasses is increase in corruption. This is often accompanied by power centralization and the leaders not being accountable to whom they serve. भ्रष्टाचार में वृद्धि भी बढ़ती गरीबी का एक कारक है। यह अक्सर सत्ता में केंद्रीकरण और जवाबदेही की कमी के कारण होता है। एक्सेस टू एजुकेशन, और जब नॉलेज नहीं है तो कुछ काम नहीं कर सकते, मतलब एजुकेशन पढ़े लिखे नहीं है तो कोई रोज़गार नहीं, रोज़गार नहीं है तो गरीबी, गरीबी नहीं है तो भुखमरी, एक विशेष साइकिल बन जाती है। अब वो साइकिल बना के भी शो कर सकते हैं। Access to basic education also faces a road block because of various inequalities existing in the society. This, uh, again makes them susceptible to power and hunger. Sorry. समाज में मौजूद विभिन्न असमानताओं के कारण शिक्षा प्राप्ति भी बाधित आ-, में बाधा आती है या फिर गरीबी और भुखमरी को आमंत्रित करती है। Government policy, poverty and hunger in India derived genesis mainly from policies of the government and exploitation of poor. Bharat में गरीबी और भुखमरी मुख्य कारणों में से अनुसूच-, अनुचित सरकारी नीतियों और धनी समुदाय द्वारा आर्थिक तौर पर कमजोर वर्ग के साथ शोषण से भी बढ़ी है। आगे चलते हैं।
अब गवर्नमेंट क्या क्या इनिशिएटिव ले रही है ये बता दीजिए। जनरेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट, जैसे कि Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, PM employment generation scheme, Swarna Jayanti Gram Swarojgar Yojana, MNREGA, Bharat प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार, स्वरोजगार योजना आदि। Ensuring nutritional security, national food security act, Poshan Abhiyan, mid day meal scheme etcetera, राष्ट्रीय खाद्य, खाद्य सुरक्षा अधिनियम, पोषण अभियान, मध्यान्ह भोजन योजना आदि। टारगेटिंग हेल्थ, आयुष्मान भारत मातृत्व सहयोग योजना, आयुष्मान भारत मातृत्व सहयोग योजना आदि। Focusing on social security, Atal pension Yojana, national social assistance programme, सामाजिक सुरक्षा पर फोकस, अटल पेंशन योजना, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम आदि। टारगेटिंग फाइनेंशियल इंक्लूजन, प्रधानमंत्री जन धन योजना, प्रधानमंत्री जन धन योजना, ठीक, वित्तीय समावेशन को लक्षित करना। तो ये सब गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं। अब कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं, इन कुछ अगर आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताना चाहें तो इसमें पॉवर्टी के क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, मतलब परिणाम क्या क्या हो सकते हैं। लो लेवल ऑफ प्रोडक्टिविटी, उत्पादकता का निम्न स्तर, due to inadequate inadequate skill sets and poor productivity as a result of unhealthy dietary habits the level of unemployment may further rise. अपर्याप्त कौशल सेट और अस्वास्थ्यकर आहार आदतों के परिणाम स्वरूप खराब उत्पादकता बेरोजगारी के स्तर को बढ़ा सकती है। भाई जब प्रोडक्शन आपका, जब आपके अंदर कोई क्वालिटी ही नहीं है, कोई स्किल ही नहीं है, तो आप किसी भी एम्प्लॉयमेंट में एंगेज नहीं हो पाएँगे और उससे कारण भी पॉवर्टी बढ़ेगी। Increase financial burden on government, government के ऊपर बढ़ता वित्तीय बोझ। अब जैसे चुनाव होते हैं तो लोग कहते हैं, नए नए वादे करते हैं कि हम ये देंगे, हम वो देंगे, इससे क्या सरकार पर वित्तीय बोझ बढ़ता है, तो वो भी एक गरीबी का एक कारण है। डिक्रीज इन डिमांड, जब डिमांड मांग में कमी है, ये भी एक इकोनॉमिक ग्रोथ को दर्शाता है कि यहाँ पे लोअर इकोनॉमिक ग्रोथ है, तो ये भी एक पॉवर्टी का कारण है। इंक्रीज इंस्टेंसेस ऑफ माल न्यूट्रिशन, कुपोषण के बढ़ते मामले, गवर्नमेंट ढेर सारी स्कीम्स लागू है, सुपोषण भारत, पोषण अभियान, ये सब। एक हमारे यहाँ विभाग ही है I C D S, integrated child development scheme, जो इम्प्लीमेंट करता है जीरो से छः साल तक के बच्चों के अंदर कि कुपोषण मुक्त किया जा सके उन्हें, तो ये भी बता सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पर। आगे चलते हैं, क्या और क्या कौन से कौन से under utilization of demographic dividend. अब हमारे यहाँ जो, अ, जो काम का कारगर जो एज ग्रुप है, चौदह से लेके फोर्टीन से लेके फिफ्टी नाइन तक के एज ग्रुप वाले, वो बहुत ज़्यादा है इंडिया में, लेकिन हमारे यहाँ ऐसे एवेन्यूज़ ही नहीं है, एम्प्लॉयमेंट एवेन्यूज़ कि उन्हें प्रोवाइड किया जा सके ताकि उनकी स्किल सेट को यूटिलाइज़ किया जा सके, उनके अंदर जो क्वालिटीज़ हैं उसे यूटिलाइज़ कर ले। इंडिया में इतनी कैपेबिलिटी और सॉरी इंफ्रास्ट्रक्चर कैपेबिलिटी नहीं है। पुअर कॉग्निटिव डेवलपमेंट, खराब संज्ञानात्मक गरीब विकास, गरीबी के कारण परिणाम अनुचित पोषण के कारण दिमाग मतलब जो सोचने की क्षमता है वो बहुत अच्छी नहीं डेवलप है। भाई गरीबी है, भुखमरी है, तो कितना सोच पाएगा आदमी। अदर मैनेज जैसे चाइल्ड लेबर है, रॉबरी, ड्रग अब्यूज। अब भाई जब पैसा नहीं है तो ये सब चीज़ें निकल के आती हैं, तो इन्हें जुवेनाइल डेलिनक्वेंसी भी कहा जाता है। आगे चलते हैं।
Question number 3 डिस्कस करते हैं। Discuss the role of non governmental organisation in the process of policy making. नीति निर्माण प्रक्रिया में गैर सरकारी संगठनों की भूमिका की विवेचना कीजिए। कैसे करना है, पहले आपको एनजीओ के बारे में बताना है, एग्जाम्पल दीजिए, उसके बाद उसका पॉलिसी मेकिंग में कैसे हेल्प करती है वो बताइए, एक पॉजिटिव कंक्लूजन दीजिए। इतने में आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। डिस्कस करना हो, ठीक। आगे चलिए, क्या करना है, start your answer by highlighting the role of citizens and civil society participation in decision making. निर्णय लेने में नागरिकों और नागरिक समाज की भागीदारी की भूमिका पर प्रकाश डालते हुए अपने स्तर की शुरुआत करें। Further discuss the role of non-governmental organization in formulation of policies and access and assess how they are involved. नीतियों के निर्माण में गैर सरकारी संगठनों की भूमिका पर आगे चर्चा करें और आकलन करें कि वे कितने शामिल हैं। उदाहरण दीजिए, ठीक। आगे चलते हैं। Citizens' participation lies at the heart of democracy. It promotes public confidence in government choice and activities. Thus, the partnership provided partnership principle is founded on consultation and involvement. Moreover, citizens' participation in decision making is strongly tied to the concept of good government. इसमें बता रहा है कि नागरिकों की भागीदारी लोकतंत्र में केंद्र, लोकतंत्र के केंद्र बिंदु है। यह सरकार की पसंद और गतिविधियों में जनता के विश्वास को बढ़ाता है। इस प्रकार साझेदारी सिद्धांत परामर्श और भागीदारी पर आधारित है। इसके अलावा निर्णय लेने में नागरिकों की भागीदारी अच्छी सरकार की अवधारणा से, से दृढ़ता से जुड़ी हुई है। ठीक, अब देखिए आप इसको भी बता सकते हैं, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, मैंने पिछले लेक्चर में भी बताया हुआ है कि हम जो आपको बता रहे हैं वो एक मॉडल आंसर है कि आपका आंसर इसके अनुरूप हो सकता है। आप, आपका, ये आपका काम है कि आप इसको किस तरीके से इम्प्रोवाइज करते हैं, किस तरीके से आप अपने स्तर से इसमें इम्प्रूवमेंट लाते हैं, चेंजेस लाते हैं, नए नए इनोवेशन लाते हैं। आपको आंसर क्वेश्चन की डिमांड के अनुसार ही करना है, लेकिन कितना इनोवेटिव बना सकते हैं वो आप पे डिपेंड करता है। ठीक, Non-governmental organizations play a crucial role in ensuring the, uh, that this occurs. They provide fundamental social services, pro-, protect the environment, improve the quality of life for disadvantaged people, and engage in community development. Therefore, they play a significant role in shaping the policy formulation process. यह सुनिश्चित करने की गैर संघ सरकारी संगठन महत्वपूर्ण निर्वाह, अ, भूमिका निभाते हैं। क्या सुनिश्चित करने में ऊपर जो हमने बताया है, वे मौलिक सामाजिक सेवाओं प्रदान करते हैं, पर्यावरण की रक्षा करते हैं, वंचित लोगों के जीवन की गुणवत्ता में सुधार करते हैं और सामुदायिक विकास में संलग्न होते हैं। इसलिए वे नीति निर्माण प्रक्रिया को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। एनजीओ इसकी N G O Increase awareness of certain concerns within the government sector. For example, the ASER education report. This results in modification of existing policies affected by various problems. ये बता रहे हैं गैर संगठन सरकारी संगठन जो होते हैं वे भीतर कुछ चिंताओं के बारे में जागरूकता बढ़ाते हैं। वो जैसे कि अब मान लीजिए कोई एनजीओ है तो वो इन्वायरमेंट में क्या चल रहा है वो सब जागृत करती है, क्योंकि सरकार तो छुपाती है लेकिन एनजीओ जागृत करती है कि ये समस्या है, ये समस्या। वैसे ये एग्जांपल दे रहा है A S I, A S E R report का कि वो all, all India survey of education होता है जो बताता है कि एजुकेशन का स्तर इस समय क्या क्या कहाँ कहाँ कैसे कैसे है। N G Os are consulted during policy formulation. N G Os से जब कोई पॉलिसी गवर्नमेंट बनाती है या कोई स्कीम फॉर्मुलेट करती है तो एन जी ओ से गवर्नमेंट सजेशन लेती है। In a variety of fields they operate as organization, organizers, mobile mobilizers and agents of change. They function as eyes and ears of the government and relay the voice of people, uh, of public to decision makers. नीति निर्माण के दौरान गैर सरकारी संगठनों से परामर्श किया जाता है। विभिन्न क्षेत्रों में वे आयोजकों, संगठकों और परिवर्तन के अभिकर्ताओं के रूप में कार्य करते हैं। वे सरकार की आंख और कान के रूप में कार्य करते हैं और जनता की आवाज़ को निर्णय लेने वालों तक पहुंचाते हैं। N G Os frequently popularize an issue to such a degree that it eventually obtains political traction and can become a law, become part of the policy or to be codified in law. Example, the Naz Foundation advocates for LGBT and HIV affected individuals. NGO किसी भी मुद्दे को इस तरी-, इस तरह गवर्नमेंट के सामने लाते हैं, इस तरीके से प्रस्तुत करते हैं ढेर सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से कि गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट जब उस पर कोई पॉलिसी बना रही है तो उनका जो व्यू पॉइंट है उसको इनकलकेट करना ही पड़ता है उनकी पॉलिसी में, जैसे कि एल जी बी टी क्यू का जो इशू था वो। They highlight the issues with current policies. जो कोई भी इशू हो उसको जो वर्तमान में नीतियों के अनुसार वो उसे हाईलाइट करते हैं। Generally this NGO focuses on existing policies that are out of sync with the current situation and destroy the environment as a result. This results in a policy change for the better. आमतौर पर यह एनजीओ मौजूदा नीतियों पर ध्यान केंद्रित करता है जो वर्तमान स्थिति के साथ तालमेल से बाहर हैं और परिणाम स्वरूप पर्यावरण को नष्ट कर देते हैं। इसके परिणाम स्वरूप बेहतर के लिए नीति में बदलाव होता है। एग्जाम्पल क्या दे रहा है? The Centre for Science and Environment brought the issue of Delhi pollution to light. This eventually led to adoption of CNG in Delhi. ये एग्जाम्पल है। They also contribute to implementation of policy. कोई नीति बन गई है उसका इम्प्लीमेंटेशन प्रॉपर नहीं हो रहा तो एन जी ओ उसको मॉनिटर करती हैं और सरकार तक रिपोर्ट पहुंचाती है कि ये जो आपने पॉलिसी ये स्कीम बनाई है, प्रधानमंत्री जनधन योजना आपने बनाई है, तो इसमें गरीबों का अकाउंट नहीं खोल रहा है, तो सरकार से कहती है कि आप इसके लिए कुछ कीजिए। इसमें एन जी ओज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। The midday meal program is administered by state government in conjunction with non-government organizations such as Akshaya Patra Foundation. वे नीतियों के कार्यान्वयन में भी योगदान करते हैं। मध्याह्न भोजन फाउंडेशन कार्यक्रम राज्य सरकारों द्वारा अक्षय पात्र फाउंडेशन जैसे गैर सरकारी संगठनों के साथ मिलकर चलाया जाता है। जो मिड डे मील स्कीम चलती है, एक, एक फाउंडेशन हमारी अक्षय पात्रा फाउंडेशन, वो मिलकर गवर्नमेंट के साथ कोलैबोरेट करके ये चलाती है।
फीचर्स देख लिए एनजीओ के। सपोर्ट डेमोक्रेटिक सिस्टम, भाई जो आपकी प्रजातंत्री जो आपकी सिस्टम है, लोकतांत्रिक सिस्टम, उसे सपोर्ट करती है। नो प्रॉफिट, कोई उनका प्रॉफिट मार्जिन नहीं होता, कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं होता, उनके ऑब्जेक्टिव्स क्लियर होते हैं, एक्सटर्नल कंट्रोल होता है, नहीं होता, लिमिटेड होता है, वॉलेंट्री कैरेक्टर होता है, वाइड ऑपरेशनल एरिया, उनका ऑपरेशनल ऑपरेशन करने का एरिया बड़ा होता है, मतलब जहाँ उनका जो फैलाव है, विस्तार जो है वो ज़्यादा होता है। Need financial support, interest in long term projects, ये सारे इसके फीचर्स। तो ये फीचर्स हो गए एनजीओ के। फिर आगे चलते हैं, एक्टिविटीज़ क्या है एनजीओ की। अवेयरनेस जनरेशन, लोगों में जागरूकता पैदा करते हैं, ह्यूमन राइट वो प्रोटेक्ट करते हैं, मतलब जो मानव अधिकार हैं उसे प्रोटेक्ट करते हैं। रिहेबिलिटेशन, किसी को रिहेबिलिटेट करना है, मान लीजिए कोई गांव में फ्लड आ गया, वहाँ से उनको रिहेबिलिटेट करके कहीं और लाना है तो उसे एनकरेज करते हैं। गेनफुल एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करते हैं। कॉम्बैट मैन मेड क्राइसिस, कोई डिजास्टर आ गया तो उसको भी सरकार की हेल्प करते हैं, उनकी बैकबोन की तरह की कैसे इससे लड़ा जाए, ठीक, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन करते हैं। तो ये इनकी एक्टिविटीज़ हो गई। या कंक्लूजन भी आप लिख दीजिएगा, एक पॉजिटिव सा कंक्लूजन आप जैसे बता देंगी एनजीओज तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है और धीरे धीरे वो सरकार की में एक डेमोक्रेसी का एक प्लेयर बनते जा रहे हैं और अगर अच्छे तरीके से काम करेंगे तो भारत को ले जाने में अग्रसर रहेंगे। तो एक तरीके से आप ये कंक्लूजन दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the rights within the ambit of article 21 of Indian constitution. Bharat के संविधान के अनुच्छेद 21 की परिधि में कौन-कौन से अधिकार शामिल हैं। अब इसमें क्या पूछा है कि आर्टिकल 21, पहले तो आर्टिकल 21 के बारे में बताइए, फिर उसमें कौन-कौन से अधिकार शामिल हैं उसके बारे में बताइए। देखिए 125 वर्ड का आंसर है, दो पेज में मेंशन करना है तो उस हिसाब से बताइएगा, ठीक। अब इसमें अप्रोच क्या बताया कि you can start your answer by mentioning about article 21, then explain the significance of article in brief. आप अनुच्छेद 21 के बारे में उल्लेख करके अपना उत्तर शुरू कर सकते हैं, फिर संक्षेप में अनुच्छेद के महत्व की व्याख्या करें। Then you can write how its scope has been widened over the period of time by Honorable Supreme Court. Also mention certain rights which have been included by court in the ambit of right to life. फिर आप लिख सकते हैं कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा समय के साथ इसका दायरा कैसे बढ़ाया गया है। इसके अलावा कुछ अधिकारों का उल्लेख करें जिसमें न्यायालय के जीवन के अधिकार के दायरे में शामिल किया गया है। उसके बाद एक कंक्लूजन लिख सकते हैं। तो ये एक पूरा इसका प्रोसेस है, ठीक। चलते हैं आगे।
Article 21 of the Indian Constitution guarantees the right to protection of life and personal liberty as fundamental right. This may be described as the fact that that is a person shall not be deprived of his life or personal liberty except according to the procedure established by law. ये इंट्रोडक्शन बता रहा है आर्टिकल 21 के बारे में। आपका भी इंट्रोडक्शन ऐसा ही होना चाहिए। हमेशा इंट्रोडक्शन कोशिश कीजिए जब कॉन्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन आए तो डायरेक्ट जो है कॉन्स्टिट्यूशन लैंग्वेज का इस्तेमाल कीजिए। भारत संविधान का अनुच्छेद 21 मौलिक अधिकारों के रूप में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, ये वर्ड जो है आपको मेंशन करना है। Right and life and personal liberty की गारंटी देता है। इसमें घोषणा की गई है कि किसी व्यक्ति को उसके प्राण या दैहिक स्वतंत्रता के विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार ही वंचित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। The most fundamental of all rights is the right to life, as no other right would have a proper utility without its existence. सभी अधिकारों में सबसे मौलिक प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है, क्योंकि इसके अस्तित्व के बिना किसी अन्य अधिकार का उचित उपयोगिता साबित नहीं होगी। बस right to life and personal liberty नहीं मिलेगा तो कोई और अधिकार तो मायने रखता ही नहीं है। ठीक, आगे चलते हैं। The scope of right to life has been time and again altered by the judgments of Honorable Supreme Court in this context. Honorable Supreme Court in the Gopalan case of 1950 provided for a narrow interpretation of Article 21. इस संदर्भ में माननीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्णयों द्वारा प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार के दायरे को बार-बार बदला गया है। 1950 के गोपालन मामले में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने अनुच्छेद 21 की एक संकीर्ण व्याख्या प्रदान की थी। However, later in the case of Maneka Gandhi, 1978, the interpretation of Article 21 was widened. With the passage of time, following rights have been included in the ambit of Article 21. हालांकि बाद में मेनका गांधी 1977 मामले में अनुच्छेद 21 की व्याख्या का विस्तार किया गया था। समय बीतने के साथ निम्नलिखित अधिकारों को अनुच्छेद 21 के दायरे में शामिल किया गया है। आगे चलते हैं। कौन-कौन से हैं? Right to life with human dignity, मानवीय प्रविष्ट, प्रतिष्ठा के साथ जीने का अधिकार, राइट टू लाइवलीहुड, आजीविका का अधिकार, राइट टू हेल्थ, स्वास्थ्य का अधिकार, राइट टू शेल्टर, आश्रय का अधिकार, राइट टू प्राइवेसी, निजता का अधिकार, right to free legal aid, निःशुल्क कानूनी सहायता का अधिकार, राइट अगेंस्ट सॉलिटरी कन्फाइनमेंट, अकेले कारावास में बंद होने के विरुद्ध अधिकार, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्सेट्रा, सूचना का अधिकार आदि। Right to life turns out to be a fundamental to very existence of individual. It is a wholesome article encompassing all such aspects of life which make the life of an individual meaningful and worth living. प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार व्यक्तियों के अस्तित्व के, के लिए मौलिक हो जाता है या जीवन के सभी पहलुओं को सहमति करने वाला एक ऐसा अनुच्छेद है जो व्यक्ति के जीवन को सार्थक और जीने योग्य बनाता है। आगे चलते हैं। सब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। Which human rights are implicated?
कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं राइट टू लाइफ से। Right to life, right to health, protection of children, right to education, L G B T Q rights, women rights, right to a healthy environment, right to healthy work condition, right to be free from racial discrimination. ये सारे राइट्स हैं जो कि राइट टू लाइफ में आते हैं। आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, consider the functions and relation of chief minister and the governor of state. राज्य के मुख्यमंत्री और राज्यपाल के कार्यों एवं संबंधों पर विचार दीजिए। और इसमें आपका जो क्वेश्चन का कीवर्ड है वो कंसीडर्ड है। क्या कंसीडर करना है? Functions and relation of chief minister and governor of state, कि गवर्नमेंट, चीफ मिनिस्टर और गवर्नर का फंक्शन क्या है और इनका स्टेट में रिलेशन क्या होता है। तो आप एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे सकते हैं ऑफिस ऑफ चीफ मिनिस्टर और गवर्नर के बारे में, उसके बाद उनका फंक्शन और रिलेशन के बारे में बता सकते हैं। ठीक, आगे चलिए। A state's chief minister has a position of authority in the state. He creates the state council of ministers, which he continuously serves as a chairman of. The first stage in creating a ministry is the appointment of the chief minister. He is always taken into consideration by the governor while assembling the Council of Ministers. The Chief Minister's duties in this regards are covered by Article 167. Article हमेशा मेंशन करना है कॉन्स्टिट्यूशन के क्वेश्चन में, कोशिश कीजिए, अगर आपको याद है तो ज़रूर मेंशन कीजिए और याद करने की भी कोशिश कीजिए। एक राज्य के मुख्यमंत्री के पास राज्य में अधिकार की स्थिति होती है। वह म-, वह राज्य मंत्रिपरिषद बनाता है जिसके अध्यक्ष के रूप में वह लगातार कार्य करता है। मंत्रालय बनाने का पहला चरण मुख्यमंत्री की नियुक्ति है। मंत्रिपरिषद की स्थापना करते समय राज्यपाल द्वारा हमेशा उन्हें ध्यान में रखा जाता है। इस संबंध में मुख्यमंत्री के कर्तव्य अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के अंतर्गत आते हैं। The most powerful member of the state government is chief minister. राज्य सरकार का सबसे शक्तिशाली सदस्य मुख्यमंत्री होता है। He is genuinely executive head of the government and chairman of state council of minister. वह सरकार का वास्तविक कार्यकारी प्रमुख और राज्य मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष होता है। He is a major player in the state and possesses a great deal of authority. वह राज्य में एक प्रमुख खिलाड़ी है और उसके पास बहुत अधिक अधिकार होते हैं। No explicit process for choosing and appointing the chief minister is mentioned in the constitution. संविधान में मुख्यमंत्री को चुनने और नियुक्त करने की कोई स्पष्ट प्रक्रिया का उल्लेख नहीं है। The Indian Constitution Article one twenty one sixty four states that governor picks the chief minister. भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में कहा गया है कि राज्यपाल मुख्यमंत्री को चुनता है। In addition to council of ministers is mention who will work with with and advise the government in addition to the chief minister. इसके अलावा एक मंत्री परिषद का उल्लेख किया गया है जो मुख्यमंत्री के अलावा राज्यपाल के साथ काम करेगी और उन्हें सलाह देगी।
Authorities and duties of chief ministers. अब चीफ मिनिस्टर्स की क्या अथॉरिटी है और उनकी ड्यूटी क्या होती है। पहली है concerning the council of minister, मंत्रिपरिषद के संबंध में, ठीक, मंत्रिपरिषद के संबंध में उनकी क्या ड्यूटी है। Only those individuals who are suggested by chief ministers are appointed as minister by the governor. केवल उन्हीं व्यक्तियों को राज्यपाल द्वारा मंत्री के रूप में नियुक्त किया जाता है जिन्हें मुख्यमंत्री द्वारा सुझाव दिया जाता है। He gives portfolio to ministers and rearranges them. वह मंत्रियों को विभाग देता है और उन्हें पुनर्व्यवस्थित करता है। In the event of a disagreement he may suggest that governor fire him और request that a minister resign. असहमति की स्थिति में वह सुझाव दे सकता है कि राज्यपाल उन्हें उसे बर्खास्त कर दें या किसी मंत्री से इस्तीफा देने का अनुरोध करें। He oversees the council of ministers meeting and influences its judgments. वह मंत्रिपरिषद की बैठकों को देख की देखरेख करता है और उसके निर्णयों को प्रभावित करता है। He oversees, directs and plans all the ministers actions. वह सभी मंत्रियों के कार्यों की देखरेख, निर्देशन और योजना बनाता है। He is the power to dissolve the council of minister by resigning from his position. उसके पास अपने पद के पद से इस्तीफा देकर मंत्रिपरिषद को भंग करने की भी शक्ति है। The council of ministers is disbanded when the chief minister steps down or passes away because he serves as its chairman. जब मुख्यमंत्री पद छोड़ देता है या उसकी मृत्यु हो जाती है तो मंत्रिपरिषद भंग हो जाती है क्योंकि वह इसके अध्यक्ष के रूप में कार्य करता है। अब राज्यपाल के संदर्भ में क्या-क्या उसकी ड्यूटीज होती हैं। The governor and the council of ministers primarily communicate through him. The chief minister has responsibility to convey to the state governor all decisions made by the Council of Ministers about the management of the state affairs and legislative measures, provide any information about state management of affairs and legislative measures that government may want, and any item that the governor requests to be submitted for the consideration by the Council of Ministers. राज्यपाल और मुख्य, अ, मंत्रिपरिषद मुख्य रूप से उसके माध्यम से संवाद करते हैं। मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी है राज्य के मामलों के प्रबंधन और विधायी उपाव-, उपायों के बारे में मंत्रिपरिषद द्वारा किए गए सभी निर्णयों से राज्य के राज्यपाल को अवगत कराएँ। राज्य के मामलों के प्रबंधन और विधायी उपायों के बारे में कोई भी जानकारी प्रदान करें जो राज्यपाल चाहते हैं तथा राज्यपाल द्वारा अनुरोधित कोई भी वस्तु मंत्रिपरिषद द्वारा विचार के लिए प्रस्तुत की जानी चाहिए। ये सारे मुख्य राज्यपाल के संदर्भ में मुख्यमंत्री के रोल्स होते हैं। ठीक। The state attorney general and the chairman, members of state public service commission, the state election commissioner and other significant authorities are just a few of the essential officials on whose appointment the governor receives his advice. राज्य के अटॉर्नी जनरल, राज्य के लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्य, राज्य चुनाव आयुक्त और अन्य महत्वपूर्ण अधिकारी कुछ ही आवश्यक अधिकारी हैं जिनकी नियुक्ति पर राज्यपाल को उनकी सलाह मिलती है। स्टेट लेजिस्लेचर, राज्य विधानमंडल के संबंध में क्या क्या ड्यूटीज होती हैं? He provide guidance to the governor on calling a special session on the of the state legislature and extending them. वह राज्यपाल को राज्य विधानमंडल के विशेष सत्र बुलाने और उन्हें बढ़ाने के लिए मार्गदर्शन प्रदान करता है। He has the power to suggest the dissolution of legislative assembly to the governor at any moment. उसके पास किसी भी क्षण राज्यपाल को विधानसभा भंग करने का सुझाव देने की शक्ति है। On the floor house floor he declare the policies of the government. सदन के पटल पर वह सरकार की नीतियों की घोषणा करता है। Power and functions of governor क्या क्या है? राज्यपाल की शक्तियों का और कार्य। Governor the following executive, legislative, financial and judicial power which are briefly summarised below. Executive power कौन कौन सी है? His name is formally used for all state, uh, government executive action, Article 166. उसका नाम औपचारिक रूप से सभी राज्य सरकार की कार्यकारी गतिविधियों के लिए उपयोग किया जाता है। The chief minister and other ministers must be appointed by him. मुख्यमंत्रियों और अन्य मंत्रियों को उनके द्वारा नियुक्त किया जाना चाहिए। In the states of Chhattisgarh, Jharkhand, Madhya Pradesh and Orissa he has the authority to nominate tribal welfare minister. Chhattisgarh, Jharkhand, Madhya Pradesh और उड़ीसा, ओडिशा राज्यों में उन्हें आदिम जाति कल्याण मंत्रियों को नामित करने का अधिकार है। He names advocate general and state election commissioner. वह महाधिवक्ता और राज्य चुनाव आयुक्त का नाम लेता है। Additionally, he names the state public service commission chairman and members. Nevertheless, only the president, not the governor, has the authority to remove the. इसके अतिरिक्त वह राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का नाम लेता है, फिर भी केवल राष्ट्रपति को राज्यपाल को ही नहीं उन्हें हटाने का अधिकार है। मतलब इन्हें नियुक्त ये करता है, हटा दे राष्ट्रपति। While he cannot postpone a state emergency, he can suggest to the president that a constitutional emergency be declared. जबकि वह, जबकि वह आपातकाल की स्थिति को स्थगित नहीं कर सकता, वह राष्ट्रपति को सुझाव दे सकता है कि एक संवैधानिक आपातकाल घोषित किया जाए। He appoints vice chancellor for the state institutions and serve as a chancellor of state university. वह राज्य के संसाधन, संस्थानों के लिए कुलपतियों की नियुक्ति करता है और राज्य विश्वविद्यालयों के कुलपतियों के रूप में कार्य करता है। इसके लेजिस्लेटिव फंक्शंस क्या क्या हैं? विधायी कार्य जो होते हैं। He has the authority to convo-, convoke, prorogue, dissolve और call a special session of state legislature. उसे राज्य विधानमंडल के विशेष सत्र बुलाने, सत्रवासन करने, भंग करने या बुलाने का अधिकार है। At the beginning of each session as well as the first session ever he addresses the state legislature. प्रत्येक सत्र की शुरुआत में और सत्र के साथ ही सत्र के पहले में वह राज्य विधानमंडल को संबोधित करते हैं। Any member of the state legislative, uh, legislative assembly may be appointed to preside over its proceedings if the speaker or the deputy speaker position become vacant. राज्य विधानसभा के किसी भी सदस्य को उसकी कार्रवाई की अध्यक्षता करने के लिए नियुक्त किया जाता है, किया जा सकता है यदि अध्यक्ष या उपाध्यक्ष का पद रिक्त हो जाता है। He chooses one sixth of the council, legislative council members from among those with specialized knowledge. वह विशेषज्ञ लोगों में से विधान परिषद के एक छठा सदस्य चुनता है सभी सदस्यों में से। He has the authority to rule on the disqualification of state legislature member after consulting with the election commission. या उसे चुनाव सम, समुदाय से परामर्श करने के बाद राज्य विधानमंडल के सदस्य की अयोग्यता पर शासन करने का अधिकार है। He has three options after the measure has been approved by the legislature. He can sign it, he can refuse it और सेंड बैक फॉर रिवीजन। विधेयक को विधायिका द्वारा अनुमोदित किए जाने के बाद उसके पास तीन विकल्प हैं। वह इस पर हस्ताक्षर कर सकता है, हस्ताक्षर करने से इनकार कर सकता है या उसे पुनर्निरीक्षण के लिए वापस भेज सकता है। He must grant the bill his consent if it passed by legislature one months more with or without the amendment. He may also put the bill on hold for president's review. यदि विधेयक को विधानमंडल द्वारा एक बार फिर संशोधन के साथ या बिना संशोधन के पारित कर दिया जाता है तो उसे अपनी सहमति देनी होगी। वह राष्ट्रपति की समीक्षा के लिए विधेयक को रोक भी सकता है। The most significant legislative power is the ability to enact ordinances when the state legislature is not in session. These laws, laws must be approved by the legislature within six weeks of its reassembly. सबसे महत्वपूर्ण विधायी शक्ति अध्यादेशों को लागू करने की क्षमता है जब राज्य विधायिका सत्र में नहीं होती है। इस, इन कानून को विधायिका द्वारा इसके पुनर्संयोजन के छह सप्ताह के भीतर अनुमोदित किया जा सकता है। फाइनेंशियल पावर क्या क्या है? He sees to it that the state legislature is presented with the annual state budget. वह देखता है कि राज्य विधानमंडल को वार्षिक राज्य बजट के साथ प्रस्तुत किया जाता है। A money measure can only be introduced in the state legislature with with his prior approval. एक धन, ये मेजर नहीं, ये मनी बिल होगा। अब जो एक धन बिल केवल उसकी पूर्व स्वीकृति से राज्य विधानमंडल में पेश किया जा सकता है। ठीक। He can use the state contingency fund to cover expenses if there are any unforeseen events. यदि कोई अप्रत्याशित घटना होती है तो वह खर्चों को कवर करने के लिए राज्य की आकस्मिक निधि का उपयोग कर सकता है। Additionally, he creates a finance commission to examine the uh, financial standing of panchayats and municipalities every year. इसके अतिरिक्त वह हर पाँच साल में पंचायतों और नगर पालिकाओं के वित्तीय स्थिति की जांच करने के लिए एक वित्त आयोग बनाता है। तो ये इसकी फाइनेंशियल पावर्स हो गई। फिर जुडिशियल पावर देख लीजिए। He has the authority to commute sentences of anyone convicted of any crime against any law and to grant pardon, respite, suspension of punishment and remits. उसके पास किसी भी कानून के खिलाफ किसी भी अपराध के दोषी व्यक्ति को सजा को कम करने और क्षमा, राहत, दंड के निलंबन और छूट देने का अधिकार होता है। The governor appoint post and promote district जजेस after consulting with the state high court. राज्यपाल राज्य उच्च न्यायालय के परामर्श के बाद जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति, पद और पदोन्नति कर सकता है। तो इसमें सारे देखिए सारे अधिकार बताए गए हैं। अब आपको सिलेक्टिव वे में और रिप्रेजेंटेशन के तरीके यूज यूटिलाइज करके इसे एक्सप्लेन करना है। ये 125 वर्ड का आंसर है। हमने सारी चीज़ें बता दी कि आप ये चीज़ें इनकलकेट कर सकते हैं। अब आपको अपने तरीके से आंसर की डिमांड के अनुसार सब चीज़ें मेंशन करनी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Critically examine the role of finance commission in the centre state financial relation. केंद्र राज्य वित्तीय संबंधों में वित्त आयोग की भूमिका का समालोचनात्मक परीक्षण कीजिए। तो पहले ये क्रिटिकली एग्जामिन क्या है, तो इसमें मतलब आपको ये समझना है कि इसके प्रोज कॉन्स के बारे में बताना पड़ेगा, ठीक। फिर फाइनेंस कमीशन के बारे में आप इंट्रोडक्शन दीजिए और कैसे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है सेंटर स्टेट फाइनेंशियल रिलेशन में, ये बताइए, ठीक। ये आपका पूरा आंसर का अप्रोच हो सकता है। आगे चलते हैं। Article 20 of the Indian Constitution empowers the President to constitute a finance commission in every 5 years. The commission is mainly set up to define the financial relation between the center and the states. It gives the recommendations regarding the distribution of tax revenue between the center and the states and between different states. भारतीय संविधान का अनुच्छेद 280 राष्ट्रपति को हर 5 साल में एक वित्त आयोग का गठन करने का अधिकार देता है। आयोग मुख्य रूप से केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय संबंधों को परिभाषित करने के लिए स्थापित किया जाता है या केंद्र और राज्य के बीच कर राजस्व के वितरण के संबंध में सिफारिशें देता है। The duty of Finance Commission is to make recommendations to the President regarding the number 1, the distribution between the Union and the state of the net proceeds of taxes which are to be or may be divided between them and the allocation between the states of the respective shares of such proceeds. करों की शुद्ध आय का संघ और राज्यों के बीच वितरण जो कि उनके बीच विभाजित किया जा सकता है या हो सकता है और इस तरह की आय से संबंधित शेयरों के राज्यों के बीच आवंटन करने के लिए। दूसरा, the principles which should govern the grant in aid of the revenue of states out of consolidated fund of India. Bharat की संचित निधि में से राज्यों के राजस्व में सहायता अनु-, अनुदान को शासित करने वाले सिद्धांत। The measures needed to augment the consolidated fund of the state to supplement the resources of panchayats and municipalities in the state on the basis of recommendations made by the Finance Commission of the state. राज्य के वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशों के आधार पर राज्य में पंचायतों और नगर पालिकाओं के संसाधनों की आपूर्ति के लिए राज्य की संचित निधि के संवर्धन के लिए आवश्यक उपाय। Any other matter referred to the commission by the President in the interest of sound finance commission. राष्ट्रपति द्वारा आयोग को सुदृढ़ वित्त के हित में निर्दिष्ट कोई अन्य मामला। तो ये इसके फंक्शंस हैं जो आपको बताना पड़ेगा कि आपके फाइनेंस कमीशन के ये, ये प्राइमरी रिकमेंडेशंस या फंक्शंस हैं।
Following the establishment of GST, the Finance Commission has very important role to play because the GST has absorbed numerous indirect taxes or levies that were formerly imposed, collected and held by the state governments. GST की स्थापना के बाद वित्त आयोग की एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है, क्योंकि जीएसटी के ने कई अप्रत्यक्ष करों या लेवी को अव-, अवशोषित कर लिया है जो पहले राज्य सरकारों द्वारा लगाए गए, एकत्र किए गए और रखे गए थे। Except for few state taxes, all taxes are now combined into one tax called the Goods and Services Tax. Previously, the state governments has the authority to impose and collect specific interest, indirect taxes from public. Under the Goods and Services Tax, both the federal government and the state government receive a portion of net tax revenue. कुछ राज्य करों को छोड़कर सभी करों को अब एक कर में जोड़ दिया गया है, जिसे माल और सेवा कर कहा जाता है। पहले राज्य सरकारों को जनता के विशिष्ट अप्रत्यक्ष कर लगाने और एकत्र करने का अधिकार था। माल और कर सेवा, माल और सेवा कर के तहत संघीय सरकार और राज्य सरकार दोनों को शुद्ध कर राजस्व का एक हिस्सा प्राप्त होता है। Following the goals of the Constitution, the Finance Commission has been preserving fiscal federalism in India since its independence. Between the federal government and the state government, there is a revenue imbalance. स्वतंत्रता के बाद से संविधान के लक्ष्यों का पालन करते हुए वित्त आयोग अपनी भारत में, अपनी भारत में राजकोषीय संघवाद का संरक्षण कर रहा है। संघीय सरकार और राज्य सरकारों के बीच राजस्व असंतुलन है। The Constitution has included provisions to lessen the disparity in the tax revenue between the federal government and the state government. इसमें बताया नहीं कि कुछ असंतुलन है, तो क्या बता रहा है कि संविधान, संविधान में संघीय सरकार और राज्य सरकारों के बीच कर राजस्व में असमानता को कम करने के लिए प्रावधान शामिल किए गए हैं। According to the recommendations of the fifteenth Finance Commission, the centre transfer 42% of the tax revenue from divisible pool. पंद्रहवें वित्तीय आयोग की सिफारिशों के अनुसार केंद्र का राज, केंद्र कर राज, राजस्व का 42% विभाज्य पूल के में पूल से स्थानांतरित करता है। The importance of financial relationship between the center and states has increased since the goods and service tax was implemented because income tax because tax income is heavily heavily weighed in favor of central government. माल और सेवा कर लागू होने के बाद से केंद्र और राज्य के बीच वित्तीय संबंधों का महत्व बढ़ गया है क्योंकि कर आय, अ, क्योंकि कर आय केंद्र सरकार के पक्ष में भारी है। The transfer of funds and goods and services tax compensation to the losing states shall not be delayed in any way by the central government. In this environment, the role of Finance Commission has become increasingly significant in bolstering the financial ties between the Indian center and the state government. तो राज्यों को धन और माल और सेवा कर मुआवजे के हस्तांतरण में केंद्र सरकार द्वारा किसी भी तरह से देरी नहीं की जाएगी। इस माहौल में भारतीय केंद्र और राज्य सरकार के बीच वित्तीय संबंधों को मजबूत करने में वित्त आयोगों की भूमिका तेजी से महत्वपूर्ण हो गई है। तो ये बता रहा है कि जीएसटी लागू होने के बाद जो है फाइनेंस कमीशन की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। The major concerns of the Finance Commission lately has been addressed has been to address certain issues. These are vertical imbalance created due to uneven distribution of revenues between the center and the states. लंबवत असंतुलन केंद्र और राज्यों के बीच राजस्व में असमान वितरण के कारण निर्मित हुआ है। Horizontal imbalance between different states which are at different level of development, उन राज्यों के बीच अंतर जो विकास में विभिन्न स्तरों पर हैं। The focus of the commission is to reduce the development gap between such state. जो विकास में जो गैप हो रहा है दो हर स्टेट्स के बीच में, उसको ब्रिज करने का काम जो है वो फाइनेंस कमीशन प्ले करता है। The distribution of tax proceeds, which once used to be 10% of the total tax received to the center, has now changed to 41% of the recommendation of 15 Finance Commission बता रहा है कि जो पहले रिकमेंडेशन 10% की थी अब वो 41% तक बढ़ गई है। कैसे? क्योंकि फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशन से बार बार वो एनालाइज करता है कि क्या, क्या कैसे कैसे जो है वो टैक्स प्रोसीड्स को बांटा जाए, तो उस तरीके से उसकी रिकमेंडेशन से 41% तक पहुंच गई है। This clearly depicts the significant role that Finance Commission plays in fiscal federalism. It also clearly depicts the dedicate, dedication of Finance Commission towards promoting the spirit of cooperative federalism. यह स्पष्ट रूप से उस महत्वपूर्ण भूमिका को दर्शाता है जो वित्त आयोग राजकोषीय संघवाद में निभाता है। यह सहकारी संघवाद की भावना को बढ़ावा देने के लिए वित्त आयोग के समर्पण में भी स्पष्ट रूप से को से दर्शाता है। तो बेसिकली इस तरीके से हमने पूरा देखा कि फाइनेंस कमीशन कि क्या रोल प्ले करता है। और देखिए ये सब पॉइंट्स मेंशन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जीएसटी के बाद जो फाइनेंस कमीशन का रोल रहा है वो काफ़ी हद तक बढ़ गया है। तो इससे क्या होता है कि आपने करंट से उसको कनेक्ट किया। हमने आज जितने भी क्वेश्चन डिस्कस किए तो अगर उसका अगर हम एक तरीके से कंक्लूजन निकालें तो देखा होगा आपने कि मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस जो है वो क्या किसी स्कीम से, किसी कॉन्स्टिट्यूशनल नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज से, उस कॉन्स्टिट्यूशनल नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी के प्रोस कॉन्स क्या हैं, क्या चैलेंजेस हैं, उनके करंट सिनेरियोज क्या क्या हैं, इन, इन सब चीज़ों से निकला हुआ है। तो बेसिकली आपको ये समझ के चलना है कि जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं बेसिकली हमारे जो सिलेबस है UPPCS का और जो मेंस के जो टॉपिक्स हैं तो वो करंट ओरिएंटेड बहुत रहते हैं, ज़्यादातर करंट ओरिएंटेड रहते हैं। और अगर करंट ओरिएंटेड ना रहे तो उसे करंट की तरफ आप ओरिएंट कीजिए। इससे ये होगा कि आपको आपका नॉलेज बेस भी रहेगा, आपके एग्जाम्पल्स भी उस तरीके से जाएंगे और फिर जो एक्सप्लेन करना चाह रहे हैं आप वो करंट सिनेरियो में अच्छे तरीके से एक्सप्लेन होकर निकलेगा। मान लीजिए एक एग्जांपल लीजिए, जुडिशियल रिव्यू के बारे में अगर आपसे पूछ ले तो जुडिशियल रिव्यू के बारे में आपने डेफिनेशन लिखी, उसके प्रोज क्या हैं, फ़ायदे क्या हैं, चैलेंजेस क्या क्या आ रहे हैं, और प्रोज में जब आप कोट करने लगिए तो सारे जो नए केस लॉज हैं, जो मतलब जो अभी नए केसेस हैं या कोई नई घटना घटी है, तो वो आप कोट करेंगे तो वो बेटर आपको उसमें फ़ायदा मिलेगा। तो इससे ये होगा कि आपका करंट से भी टच बना हुआ है और ट्रेडिशनल चीज़ें भी आपने एक्सप्लेन कर दी। देखिए आर्टिकल्स से क्वेश्चन में हमेशा याद रखना चाहिए कि आप जब न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो तो हमेशा ये एनालाइज कीजिए कि इस आर्टिकल को यहाँ अप्लाई किया जा सकता है, इस आर्टिकल को यहाँ अप्लाई किया जा सकता है। मान लीजिए कहीं वायलेंस हो रहा है तो आपने देखा कि वहाँ पे लाइफ एंड लिबर्टी का आर्टिकल वायलेट हो रहा है, तो आप जब कभी भी एग्जाम्पल कोट कीजिए तो वो एग्जाम्पल कोट कीजिए। हाँ, और कुछ एग्जाम्पल होते हैं जो विवादित होते हैं, जैसे कि कम्युनलिज्म में या फिर कोई पॉलिटिक्स रिलेटेड, तो कोशिश कीजिए वैसे एग्जाम्पल देने से बचिए। तो ये पूरा आपका जो है कॉन्स्टिट्यूशन का पेपर अप्रोच करने का तरीका इस माइंडसेट के हिसाब से होना चाहिए। मैं आपको, मैंने आपको मोटी-मोटी चीज़ें बता दी है कि किस तरीके से आप उसको अप्रोच करेंगे, और नेक्स्ट लेक्चर में हम अपना इस क्वेश्चन के आगे से क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो तब तक के लिए आप प्रैक्टिस कीजिए, आंसर लिखिए और एनालाइज कीजिए कि आप कितना मॉडल आंसर के करीब आते हैं, और कोशिश कीजिए कि आंसर आपका इंक्लूसिव हो, वर्ड लिमिट्स के अंडर हो, और हमेशा जो डिमांड है क्वेश्चन की वो एड्रेस कर सके। अगर आपसे कुछ पूछा है और आप बता कुछ और रहे हैं तो उसमें आंसर, उस पर नंबर आपको मिलेंगे नहीं। तो हमेशा क्वेश्चन की डिमांड के अनुसार आंसर करना फिक्स कर लीजिए, ठीक। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में, धन्यवाद।